ये जो वी शेप्ड रिकवरी की बात सरकार करती थी, या तो इनको अंग्रेजी का अल्फाबेट वी का मतलब नहीं पता है या ये जानना नहीं चाहते। सरकार थोड़ा झूठ बोलता है तो चलिए हजम हो सकता है, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं कि गले के नीचे नहीं उतरती हैं। इस देश के नीति आयोग ने अब ये सिद्ध करने का बीड़ा उठा लिया है कि देश में गरीबी नहीं है। ये जो लोग आत्महत्या कर रहे हैं, ये जो बेरोजगारों पर लाठियां बरसाई जा रही हैं, जो बेरोजगार सड़कों पर उतरे हुए हैं, ये देश के नागरिक थोड़ी हैं, ये कोई छुट्टे जानवर है जो घूम रहे हैं। यही समझाना चाहती है सरकार। सात करोड़ अगर गरीब है तो कैंसिल कर दीजिए सबके राशन कार्ड, लेकिन आप ऐसा करने की हैसियत और हिम्मत नहीं है, क्योंकि गरीबी इस देश में बढ़ी है, गुर्बत इस देश में बढ़ी है, लोग लाचार होकर आज आत्महत्या कर रहे हैं। इसी रिपोर्ट की बाल की खाल अगर खोलने पे आ जाए तो देखिएगा असलियत क्या है। इस आंकड़े के बाद सरकार किस मुंह से कह सकती है कि पांच परसेंट गरीब है, और साक्ष्य एक के बाद एक उसकी पुष्टि करते हैं। चलिए आपकी बात मान लेते हैं, पांच परसेंट लोग ही गरीब रह गए। एक सौ चालीस करोड़ की जनता में पांच परसेंट गरीब मतलब सात करोड़ लोग। आपको सात करोड़ लोग अगर गरीब हैं तो इक्यासी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन इसलिए देना पड़ रहा है कि अगर आप ना दीजिए तो वो भूखमरी से मर जाएंगे। यह असलियत है और यह असलियत सरकार जानती है। आज अगर पांच परसेंट ही लोग गरीब हैं, अगर सात करोड़ ही गरीब हैं, तो पैंतीस करोड़ लोगों के पास आवागमन का कोई साधन क्यों नहीं है? न कार है, न गाड़ी है, न दो पहिया वाहन है, न साइकिल है। पैंतीस करोड़ लोगों के पास ऐसा कैसे है? और एक आंकड़ा आपकी जानकारी के लिए बता देती हूं, यूपीए के शासनकाल के दौरान दोपहिया वाहन की जो सेल होती है, जो बिक्री होती है, उसकी वृद्धि की दर नौ परसेंट थी। और दोपहिया वाहन कौन खरीदता है? मध्यम वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग, गांव देहात के लोग। नौ परसेंट ग्रोथ रेट थी, वो जीरो पॉइंट सेवन परसेंट है इस सरकार की औसतन। दोपहिया वाहन या साबुन, मंजन, तेल, इस तरह की जो एफएमसीजी की वस्तु होती है, उसमें जो बिक्री में गिरावट आई है रूरल एरियाज में, वो क्यों आई है? वो क्या सिद्ध करता है? वो यह सिद्ध करता है कि लोग खर्च नहीं कर पा रहे हैं। चलिए सात करोड़ गरीब हैं, पैंतालीस करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास टीवी नहीं है। क्यों नहीं है भाई टीवी? ये, ये सरकार के आंकड़े, ये हमारा कोई आंकड़ा नहीं है। सात करोड़ अगर गरीब है तो कैंसिल कर दीजिए सबके राशन कार्ड, लेकिन आप ऐसा करने की हैसियत और हिम्मत नहीं है, क्योंकि गरीबी इस देश में बढ़ी है, गुर्बत इस देश में बढ़ी है, लोग लाचार होकर आज आत्महत्या कर रहे हैं, क्योंकि कमर तोड़ महंगाई, बेरोजगारी और आर्थिक असमानता ने जीवन दूभर कर दिया है। जिस गरीबी की हम बात कर रहे हैं उसकी पुष्टि सरकार का ही एक आंकड़ा करता है। हम सब बड़े हुए, हम सब लोग मिडिल क्लास के लोग हैं। घर पर यह सिखाया गया कि अगर सौ रुपए कमाओ तो बीस तीस रुपए तो बचा ही लो।
एक एक कहावत भी कही जाती है, उतने पाँव पसारिए जितनी लंबी चादर है। यही कहा जाता है। हर बच्चे को, मुझे लगता है आप में से बैठे हुए लोगों को यही सिखा के बड़ा किया जाता है कि अगर सौ रुपए पास में है तो बीस तीस रुपए बचाने की कोशिश करो। और सेविंग हमारा कल्चर है, इसलिए भारत का जो घरेलू सेविंग रेट है, the house hold saving rate, वो जीडीपी का करीब करीब 11 परसेंट से ऊपर होता था सिर्फ़ दो साल पहले। दो साल में वो गिरकर पाँच परसेंट आ गया जीडीपी के अनुपात में। तो इंसान अपनी सेविंग से कब निकालता है? आपसे मैं पूछती हूँ, आप अपनी बचत के खाते में से, अपनी सेविंग में से जो आप आगे के लिए, बच्चे की पढ़ाई के लिए, घर खरीदने के लिए, कहीं बाहर जाने के लिए, शादी ब्याह के लिए बचाते हैं, वो आप कब छूते हैं? अपनी जमा पूंजी को एक एवरेज मिडिल क्लास इंसान तभी छूता है जब जीना दूभर हो जाता है। और सेविंग्स रेट का आधे से भी कम हो जाना इस बात की पुष्टि करता है कि लोग जूझ रहे हैं महँगाई से, लोग जूझ रहे हैं आर्थिक असमानता से, लोग जूझ रहे हैं गरीबी से। सरकार थोड़ा झूठ बोलता है तो चलिए हजम हो सकता है, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं कि गले के नीचे नहीं उतरती हैं। अब लगातार सरकार का नीति आयोग इस देश को और दुनिया को यह समझाने पर, यह सिद्ध करने पर तुला हुआ है कि नरेंद्र MODI सरकार ने गरीबी का सफाया कर दिया है। ये जो लोग आत्महत्या कर रहे हैं, ये जो बेरोजगारों पर लाठियाँ बरसाई जा रही हैं, जो बेरोजगार सड़कों पे उतरे हुए हैं, ये देश के नागरिक थोड़े ही हैं, ये कोई छुट्टे जानवर हैं जो घूम रहे हैं। यही समझाना चाहती है सरकार। इस देश के नीति आयोग ने अब यह सिद्ध करने का बीड़ा उठा लिया है कि देश में गरीबी नहीं है। और एक बिल्कुल चौंकाने वाला आंकड़ा आया है, जिसके चलते नीति आयोग ने एनएसएसओ का यह आंकड़ा आया, उसमें कहा है कि गरीबी पाँच परसेंट पर आकर टिक गई है। फाइव परसेंट पर गरीबी आ गई है, मतलब अब सिर्फ़ सात करोड़ लोग गरीब हैं, बाकी माला माल है। और इसीलिए ये जो झूठ है ये गले के नीचे नहीं उतरता है। याद रहे कि 11 साल बाद ये जो उपभोक्ता व्यय, जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का सर्वे है, 11 साल के अंतराल के बाद आया है। हर पाँच साल पे आना होता है। 2017-18 का सर्वे सरकार ने कहा था क्वालिटी नहीं ठीक है, इसलिए विड्रॉ कर लिया गया था। असलियत यह थी कि नोटबंदी और एक फ्लॉड जीएसटी के चलते, गब्बर सिंह टैक्स के चलते वो 40 साल के सबसे निचले स्तर पर पहुँच गया था। तो वो दिखाने की हिम्मत नहीं थी सरकार की, इसलिए दिखाया नहीं गया था। अब चुनावी दौर है, चुनाव से प्रेरित सर्वे खूब दिखाई जाएँगे, उनमें से एक दिखाया गया है, ताल ठोक कर बोला जा रहा है पांच परसेंट ही अब गरीब इस देश में रह गए हैं। लेकिन अगर इन्हीं की रिपोर्ट आप मान लीजिए, हम चलिए इस रिपोर्ट का खंडन ही नहीं करते, हम इसी रिपोर्ट पर चर्चा करते हैं। इसी रिपोर्ट की बाल की खाल अगर खोलने पे आ जाए तो देखिएगा असलियत क्या है। असलियत यह है कि इस देश के सबसे गरीब पांच परसेंट लोग अपनी दिन की गुजर बसर सिर्फ और सिर्फ छियालीस रुपए रोजाना पर कर रहे हैं। उसमें उनका भोजन है, उसमें रोटी, कपड़ा, दवाई, पढ़ाई जैसी चीजें हैं। सिर्फ और सिर्फ छियालीस रुपए। यह असलियत है अगर इस सर्वे के मुताबिक ही चला जाए। लेकिन सरकार उस सुर्खी को दबाना चाहती है, पर सच की वो ताकत है कि सच उभर कर निकल ही जाता है। यह सर्वे दो चीजें सिद्ध करता है और अभी आंकड़ों के साथ आपको बता देती हूं क्या। यह सर्वे शहर और देहात के बीच की जो बढ़ती हुई खाई है, एक जो शहरी हिंदुस्तान और जो ग्रामीण हिंदुस्तान है उसके बीच की जो बढ़ती हुई खाई है उसको सिद्ध करता है। और यह सर्वे पूरी तरह से अमीरों और गरीबों के बीच में लगातार बढ़ते फासले को, जिसकी बात CONGRESS पार्टी, जिसकी बात हमारे नेता राहुल गांधी, जिसकी बात हमारे अध्यक्ष श्री खड़गे जी लगातार करते हैं, अमीरों और गरीबों के बीच में बढ़ती हुई असमानता को, बढ़ते हुए फासले पर यह सर्वे, सरकार का यह सर्वे खुद मोहर लगाता है। अभी आपको दो मिनट में समझा देती हूं कैसे। इस सर्वे के मुताबिक शहर में रहने वाले पांच परसेंट सबसे अमीर लोग, शहर में रहने वाले पांच परसेंट सबसे अमीर लोग शहर ही में रहने वाले पांच परसेंट सबसे गरीब लोगों से दस गुना ज्यादा खर्च करते हैं, दस गुना। और गांव में रहने वाले पांच परसेंट सबसे अमीर लोग गांव में ही रहने वाले पांच परसेंट सबसे गरीब लोगों से आठ गुना ज्यादा खर्चा करते हैं। एक आंकड़ा आपके सामने रख देती हूं और यह आंकड़ा रखना जरूरी है। इस आंकड़े के मुताबिक ग्रामीण क्षेत्रों में पांच परसेंट सबसे अमीर साढ़े तीन सौ रुपया खर्चा कर रहे हैं और उसी ग्रामीण क्षेत्र में सबसे गरीब छियालीस रुपए खर्चा कर रहा है। शहर में सात सौ रुपए सबसे अमीर खर्चा अगर कर रहा है तो शहर में सबसे गरीब औसतन सड़सठ रुपए खर्चा कर रहा है। ये जो वी शेप्ड रिकवरी की बात सरकार करती थी, या तो इनको अंग्रेजी का अल्फाबेट वी का मतलब नहीं पता है या ये जानना नहीं चाहते, क्योंकि ये पूरी तरह से जो के शेप्ड रिकवरी होती है वो दिखा रहा है। अमीर इस देश का लगातार अमीर होता जा रहा है और गरीब निरंतर गरीब होता जा रहा है।